Welcome viewers और alok industries के Q1 के रिजल्ट हमारे सामने आ चुके हैं दोस्तों। इस वीडियो के अंदर मैं वो रिजल्ट दिखाने वाला हूं आप लोगों को, और मेरे हिसाब से मेरी कोशिश है सबसे पहले रिजल्ट दिखाने की, और उम्मीद के हिसाब से रिजल्ट दोस्तों एक्सपेक्टेशन के अनुसार सही नहीं लग रहे हैं मुझे, क्योंकि जो एक्सपेक्टेशन थी सभी रिटेल इन्वेस्टर की वो थी कि इस बार प्रॉफिट आएगा तो शेयर के अंदर हलचल या एक अच्छा मोमेंटम आएगा, बट वो हमें नहीं देखने को मिला है। पहला पॉइंट। दूसरा पॉइंट, जो मेरे व्हाट्सएप ग्रुप मेंबर्स हैं, मैंने उनको पहले ही बताया था आ, कि भैया जैसे रिजल्ट वाले दिन जो है अगर पॉजिटिव मोमेंटम आना होता है तो रिजल्ट के दिन अच्छा खासा मोमेंटम दिख जाता है, चाहे कोई सा भी stock हो। मैक्सिमम टाइम ऐसा देखा गया है, बट इसके अंदर आज ऐसा फर्दर पॉजिटिव मोमेंटम पूरे दिन भर में नहीं देखा गया। ठीक है, एक संकेत तो वहाँ से मिल गए थे। सो जाहिर सी बात है, फटाफट रिजल्ट देखते हैं, ज़्यादा समय नहीं लूँगा आप लोगों का। दोस्तों आपके सामने रिजल्ट प्रेजेंट करूँगा जो अभी अभी आए हैं, बिल्कुल 19 जुलाई का पत्राचार है N S C B S E के साथ, और कहानी वहानी कुछ नहीं सुनानी मुझे, सिंपल रिजल्ट में आते हैं जिसका बेसब्री से इंतज़ार था, जिसके वजह से लोगों ने इसको छः महीना साल भर से होल्ड करके रखा हुआ है, और उसमें क्या आउटपुट निकला है वो सब आपके सामने आएगा। सबसे पहले देखते हैं, ये स्टैंडअलोन रिजल्ट है, और ये देख सकते हो जो सेल है दोस्तों 31 मार्च के मुकाबले, आप यहाँ पर नोट करना, जो लास्ट क्वार्टर गया है उसके हिसाब से सेल इन्होंने कम दिखाई है। ये सारे फिगर करोड़ में हैं, आपको ध्यान रखना है। जो चौदह सौ पचपन करोड़ की सेल थी, अब वो रह गई है बारह सौ अट्ठाईस करोड़ की। तो सेल के अंदर गिरावट देखने को मिली है हमें, पहला पॉइंट। ठीक है, मैं दोस्तों क्वार्टर टू क्वार्टर कंपेयर करना चाहूँगा क्योंकि उसी से हमें फर्दर हिंट इंडिकेशन मिलेगा कि कंपनी आगे ग्रो करने वाली है या नहीं, पहला पॉइंट। और एक्सपेंस के अंदर बात करें दोस्तों, एक्सपेंस के अंदर अकॉर्डिंगली थोड़ी गिरावट देखने को मिली है। जो कॉस्ट ऑफ मटेरियल और बाकी सब हैं वो रिवेन्यू के हिसाब से रिड्यूस हुए हैं, ना कि बहुत बड़ा अंतर है। ठीक है, अगर आप देख सकते हो कि 1455 करोड़ की सेल हो रही थी, वहाँ ये <clears throat> सेल हो गई 1228 करोड़ की, लेकिन 1455 की सेल में ये 1573 करोड़ का खर्चा कर रहे थे, जो कि 1228 करोड़ में ये 1320 करोड़ कर रहे हैं। तो आपको ये दोनों पॉइंट दिख गए होंगे। और इसके हिसाब से दोस्तों अगर हम नोट करेंगे तो कंपनी ने फिर दोबारा से लॉस पोस्ट किया है, और लॉस दोस्तों कुछ पिछले बार क्वार्टर के मुकाबले थोड़ा सा ज़्यादा है, आप देख सकते हो।
यहाँ पर मेंशन है, लास्ट क्वार्टर में जो दिखाया था ये देखिए आप 76.38 था और इस बार 92.44 है। तो एक रीज़न ये भी हो सकता है दोस्तों, जो मई और जून का महीना गया है या कह सकते हो ये क्वार्टर गया है, उसके अंदर सेकेंड वेव का भी इम्पैक्ट हो सकता है पर्टिकुलर स्टॉक के अंदर, क्योंकि बहुत जगह लॉकडाउन वगैरह भी था और सिचुएशन आपको पता ही है, ऑक्सीजन वॉक्सीजन मतलब बहुत अफरा तफरी मची थी सेकेंड वेव के दौरान। तो ये रीज़न हो सकता है, बहुत सारी फैक्ट्रियाँ क्लोज भी रही हैं। सो अगर हम इस दृष्टि से देखें कि दोबारा से लॉकडाउन था फिर भी इतनी सेल करी है, तो रिजल्ट बिल्कुल आ, कह सकते हो बहुत अच्छे तो नहीं, लेकिन एक समान अंतर पे आए हैं, ठीक है। इतना इम्पैक्ट आएगा ही कि मीन्स बिना लॉकडाउन पीरियड का और लॉकडाउन पीरियड का। लेकिन जो हम एक्सपेक्टेशन कर रहे थे जो share price के अंदर कि भैया प्रॉफिट दिखाना ही पड़ेगा, वो मुझे लगता है कि अभी एक दो क्वार्टर और इंतज़ार करना पड़ सकता है आलोक के अंदर। और वहीं हम कंसोलिडेट फाइनेंशियल की बात करें दोस्तों, सो उसके अंदर आप देख सकते हो गिरावट तो हुई है, 1478 करोड़ की सेल थी, 1269 पहुंच गई है। और एक्सपेंस भी देखिए आप, 100 करोड़ का लगभग फ़र्क है। बट जो प्रॉफिट एंड लॉस जो था, अगर हम कंसोलिडेट की बात करें तो पिछले बार दोस्तों 500 था, इस बार ओनली 97 रह गया है। तो कंसोलिडेटेड में दोस्तों पॉजिटिव दिख रहा है कि कोशिश पूरी है, 500 से सीधे 100 से बिलो आया है लॉस। सो ये पॉजिटिव संकेत है कि कंपनी काम धाम कर रही है और कोशिश कर रही है कि एक अच्छा आउटपुट दे। बट कोविड की सिचुएशन ऐसी रहती है तो जाहिर सी बात है कोई सी भी कंपनी अपना 100% आउटपुट नहीं दे पाएगी। तो मेरे हिसाब से ये रिज़ल्ट मिले जुले ठीक ठाक लगते हैं, लेकिन जो प्राइस हमारा बढ़ना चाहिए था स्टॉक का, वो मुझे कहीं ना कहीं अभी तीन क्वार्टर के लिए टलता हुआ दिखता है दोस्तों। और अभी थर्ड वेव और ये सब भी चल रहा है, तो अभी सारी कंपनियों के रिज़ल्ट लगभग ऐसे ही आने वाले हैं, क्योंकि कोविड का इम्पैक्ट जब तक रहेगा तो बड़ी से बड़ी कंपनी का जो फाइनेंशियल है वो अफेक्ट हो रहा है। तो आलोक तो बिल्कुल कह सकते हो ज़मीन से उठने की कोशिश कर रही है। सो अगर लॉन्ग टर्म बहुत बड़ा नज़रिया है, एक दो साल वाला, कि लगता है कि ये टर्न अराउंड कर देंगे, तो मेरे हिसाब से लॉन्ग टर्म पे ये अभी भी ठीक है। बट जो शॉर्ट टर्म के लिए एक मूवमेंट के लिए लिया है तो वहाँ पर थोड़ा सा आ, सावधान और केयरफुल लेने की ज़रूरत है।
ये था दोस्तों ओवरऑल विश्लेषण, होप आप लोगों को समझ में आया होगा। और फर्दर हमें स्टॉक के अंदर मेरे हिसाब से पॉजिटिव मोमेंटम नहीं दिखेगा, क्योंकि ज़्यादातर रिटेल इन्वेस्टर प्रॉफिट का वेट कर रहे थे। तो ये probability लगती है कि फिर दोबारा से ये अपनी जो रेंज थी 21 से 24 वाली, या उस रेंज में दोबारा से ये स्टॉक आने चाहिए, मतलब हाई probability लगती है फ़िलहाल एज पर द जो फाइनेंशियल है उसके अनुसार। और दोस्तों ये ये सिर्फ probability है, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ एजुकेशनल वीडियो है, इसमें बाय सेल होल्ड के लिए कोई रिकमेंडेशन नहीं है, पहला पॉइंट। सो मैंने इसलिए Disclaimer भी दिखाया आप लोगों को, अपने financial advisor से डिस्कस करने के बाद ही कोई डिसीजन लीजिएगा। और मेरी कोशिश है सबसे पहले आप लोगों के साथ शेयर करने की, तो अगर कोशिश समझ में आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।